विशुद्ध सत्ता के रूप में कहा गया है वही बुद्धी आदी के प्रिकाशक विश्टू आप स्वेम हैं जिस समें ब्रह्मा की पूरी आयू दो परार्ध समाप्तों हो जाते हैं कालशक्ती के प्रवाव से सारे लोक नश्ट हो जाते हैं पंच महाभूत अहंकार में अह प्रकिती के एक मात्र सहाईक प्रवो निमेश से लेकर वर्ष पर्यंत अनिक विभागों में विभक्त जो काल है जिसकी चेश्टा से ये संपुण विश्व सचेश्ट हो रहा है और जिसकी कोई सीमा नहीं है वह आपकी लिला मात्र है आप सर्वसक्तिमान और परमकल्यान क आस्रे हैं में आपकी सरण लेती हो ही प्रभो यह जीव म्रत्य उग्रिस्त हो रहा है यह म्रत्य रूप कराल व्याल से भैवीत होकर संपुण लोक लोकांतरों में भटकता रहा परंतों इसी कभी कहीं भी ऐसा इस्थान ना मिल सका जहां यह निर्भे होकर रहे आज बड़ औरों की तो बात ही क्या स्वैम्रत्यू भी इससे भाईवीत होकर भाग गई है प्रभों आप हैं भक्त भैहरी और हम लोग इसे दुष्ट कंस से बहुत ही भाईवीत हैं अते आप हमारी रक्षा कीजिए आपका यह चत्रभुज दिप्य रूप ध्यान की वस्तू है इसे क बात मालूम ना हो कि आपका जन्म मेरे घर्व से हुआ है मेरा धैर तूट रहा है आपके लिए मैं कंस से बहुत डर रही हूं विश्वात्मना आपका यह रूप अलोकिक है आप संख चट्र गदा और कमल की सुरह सी युक्त अपना यह चुत्रभुज रूप छिपा लिज चिद्र और पाकस को वही परमपुरुष परमत्मा आप मेरे गर्व वासी हुए यह आपकी अदुद मनुश्य लिला नहीं तो और क्या है स्री भगवान ने कहा देवी स्वायम हु मनमंतर में जब तुम्हारा पहला जन्म हुआ था उस समय तुम्हारा नाम था प्रश्णी और ये वशुदेव सुद्पा नाम के प्रजापती थे। तुम दोनों के हिर्दे बड़े ही सुद्ध थे जब भ्रमपॉजी ने तुम दोनों को संतान उत्पन करने किया आग्या दी तब तुम लोगों ने इंद्रियों का दमन करकी उत्ष्ट तपश्या की। तुम दोन कभी भू सूखे पत्ते खा लेते और कभी हवा पीकर ही रह जाते तुम्हारा चित बड़ा शांत था इस परकार तुम लोगों ने मुसी अभिष्ट वस्तू प्राप्त करने की इच्छा से मेरी आराधना की मुझे में चित लगाकर ऐसा परम दुशकर और घुर तप करते करत देवताओं के बारे हच्जार वर्स बीत गए पुन्य मई देवीन उस समय में तुम दोनों पर प्रसंद हुआ क्योंकि तुम दोनों ने तवश्या स्रद्धा और प्रेम मई भक्ती से अपनी हिर्दे में नित्य निरंतर मेरी भावना की थी उस समय तुम दोनों की अवला स की जैसा पुत्र मांगा उस समय तक विशेव泠ोह से तुम लोगों का कोई संबंद नहीं हुआ था तुम्हारे कोई संताग न थी इसलिए मेरे माया से मुहत होकर तुम दोनोंने दोनोंने मुश्य मौक्ष नही मांगा तुम्हें मेरे जैसा फुत्र होने का वर्प्राप्त हो गया और मैं वहां से चला गया अब सफल मनूरत होकर तुम लोग विश्यों का भूग करने लगे मैंने देखा कि संसार में सीरे सभाव अधारता तथा अन्य गुड़ों में मेरे जैसा दूसरा कोई नहीं है इसलिए मैं ही तुम दोनों का पुत्र हुआ और उस समय मैं प्रश्णी गर्व के नाम से रिक्षात हुआ फिर दूसरे जन्म में तुम ही अदिती और वश्देव हुए कश्यप उस समय भी मैं तुम्हा से फिर तुम्हारा पुत्र हुआ मेरी बाणी सर्वदा सकती होती है मैंने तुम्हें अपना यह रूप इसलिए दिखला दिया कि तुम्हें मेरे पूर्व अवतारों का स्मरण हो जाए यदि मैं ऐसा नहीं करता तो केवल मनुश्य सरीर से मेरे अवतार की पहचान नहीं हो पाती तुम्हें दोनों मेरे प्रती पुत्र भाव तधा नरंतर ब्रह्म भाव रखना इस प्रकार वात्स लिष्टने है और चंतन के द्वारां तुम्हें मेरे परंपद की प्राप्ती होगी स्री शुगदेव जी कहते हैं हे परिक्षित भगवान इतना कहकर चुप हो गए अब उन्होंने अपनी योग माया से पिता माता के देखते देखते तुरंत एक साधारन रशिशू का रूप धारन कर लिया तब वशुदेव जी ने भगवान की प्रेड़ना से अपने पुत्र को लेकर सूत का ग्रह से ब उसी योग माया ने द्वारपल और प्रुवाशियों की समस्ते अंद्रियां वर्तियों की चेतना हर लिए वे सब के सब अचेत होकर सो गए बंदीक रहके सब ही दरवाजे बंद थे उनमें बड़े बड़े के वाड़े लोही की जंजीरे और ताले जड़े हुए थे उनकी दूर हो जाता है उस समय बादल धीरे धीरे गरच कर जल की फवारें छोड़ रहे थे इसलिए सेसे जी अपने फणों से जल को रोकते हुए भगवान के पीछे पीछे चलने लगे उन दिनों बारबार बरसा होती रहती थी इससे यमना जी बहुत बढ़ गई थी उनका प्र मारग दिया था वैसे ही उमना जी ने भगवान को मारग दे दिया वशुदेवी जी ने नंद बाबा के गोकुल में जाकर देखा सब के सब गोपनीद से अचित पड़े हुए हैं उनोंने अपने पुत्र को यशुदा जी की सईया पर सुला दिया और उनकी नवजात कन्या लेकर विवंदी ग्रह में लोटाई जेल में पहुँचकर वशुदेवी जी ने उसी कन्या को देविकी की सईया पर सुला दिया और अपने पेरों में बेडियां डालनी तदा पहली की तरह विवंदी ग्रह में बंद हो गए उदर अनंद पत्नी यशुदा जी को इतना तो मालम हुआ कि कोई संतान हुई है परंत वे यह न जान सकी की पुत्र है या पुत्री क्योंकि एक तो उन्हें बड़ा परिस्रम हुआ था और दूसरे युकमाया ने उन्हें अचेत कर दिया था बोलिये बाल कृष्ण भगवान की जैं बोलिये स्रीमत भागवत महा की जैं आये भक्त व्रंदो स्रीमत भागवत महा पुराण में दसमिसकंद कें चौती अध्याएं गंसके हाथ से छूटकर योगमाया का आकास में जाकर भविश्य वानी करना ये प्रसंग स्रवन करें स्रीशुदिव जी कहते हैं परिक्षिता जब वशुदिव जी लोट तम नगर की बहारी और भीतरी सब दर्वाजे अपने आपी ही पहले की तरह बंदू हो गए इसके बाद नवयाति शिशु के रोने की ध्वनी सुनकर द्वारपालों की नीद तूटी वे तुरंत भोजराज कंस के पास गए और देविकी को संतान होने की बात कहीं कंस तो ब लंग से उठखड़ा हुआ और बड़ी सीक्रता से सूत का ग्रह की और जप्ता इस वार को मेरे काल का ही जन्म हुआ है यह सोचकर वह बिहवल हो रहा था और यही कारण है कि उसे इस बात का भी ध्यान ना रहा कि उसके बाले बिखरे हुए हैं रास्ते में कई जगे वे कंस से कहा मेरे हित ऐसी भाई यह कन्या तो तुम्हारी पुत्र बदू के समान है इसली जाती की है तुम्हें इसली की हत्या कदापी नहीं करनी चाहिए भाया तुमने दैविवस मेरे बहुत से अगली के समान तेजस्वी बालक मार डाले अब केवल यही एक कन्या बच्ची है इसी तो मुझे दे दो अवश्य ही मैं तुम्हारी छोटी बहन हूँ मेरे बहुत से बच्चे मर गए इसली मैं अत्यंत दीन हूँ मेरे प्यारे और समर्थ भाई तुम मुझ मंद भागनी को यह अंतिम संतान अवश्य दे दो स्री शुक्देव जी कहते हैं परिक्षित दीनता के साथ रोते रोते याचना की बहुत परंतों कंस बड़ा दुष्ट था उसने देवी की जी को जिड़क कर उसके हाथ से वह कन्या छी ली अपनी उस नन्ही सी नवजात भाने जी के पैर पकड़ कर कंस ने उसे बड़े जोर से एक चट्टान पर दे मारा स्वार्थ ने उसके हिर्दे से सोहार्द को समूल उखाड पैका था परंत भगवान स्री कृष्ट की वह छोटी बेहन साधारण कर न्या तो थी नहीं देवी जी उसके हाथ से छूट कर तुरंत आकास में चली गई और अपने बड़े बड़े आठ हातों में आयुद लिये हुए अलवारे संक चक्र और गदा ये आठ आयुद थे सिद्ध चारण गंदर्व अपसरा किंदर और नागगड़ बहुत सी भेट की सामिक्री समर्पित करके उसकी अस्तुती कर रहे थे उस समय देवी ने कंस सी ये कहा रे मुर्ख मुझे मारने से तुझे क्या मिलेगा तेरे जन्म का सत्रों तुझे मारने के लिए किसी स्थान पर पैदा हो चुका है अब तू भी अरत निर्टोस